My dear friends या मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं अब आपके सामने ती नेक्स्ट वीडियो ले रहा हूँ प्रोबेबिलिटी चैप्टर के ऊपर। पहली वीडियो में मैंने बताया डेफिनेशंस और सभी केसेस ऑफ कॉइन, यानी थ्री केसेस ऑफ कॉइन। अब मैं दूसरे दूसरे वीडियो में लेता हूँ डाई। अब डाई क्या होती है? डाई ऐसी होती है जैसे लूडो देखी आपने, इसके सिक्स फेस होते हैं। जैसे क्यूब होता है ना, क्यूब, क्यूब के भी सिक्स फेस होते हैं। जैसे चौक का डिब्बा है, देखो इसके सिक्स फेस है, यानी all the faces are equal. ये होता है, ये होता है डाई। अब एक डाई है जो बच्चे खेलते हैं लूडो, वो डाई होती है। अब उसके सिक्स फेसेस होती हैं और उन फेसेस के ऊपर one two three four five six लिखा होता है। और फिर उसमें देखते हैं, कोई कहता है इवन नंबर आ जाएगा तो मैं विन करूंगा, कोई कहता नहीं ओड नंबर आएगा तो मैं विन करूंगा, थर्ड ये कहता है प्राइम नंबर आएगा तो मैं विन करूंगा। इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी कि इवन वाला विन करे या ओड वाला विन करे या प्राइम नंबर वाला विन करे, इसकी प्रोबेबिलिटी मैंने तीनों की निकालनी है। अब कैसे निकलेगी ये देखिए। A die has six faces, sample space क्या है? वन टू थ्री फोर five six, क्योंकि छह फेस हैं और छह फेसों पे मैंने सब पे लिख दिया एक दो तीन चार पांच छह। इवन नंबर की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? अब ऊपर होंगे फेवरेबल केस, क्योंकि प्रोबेबिलिटी इवन की चाहिए तो जितने इवन नंबर होंगे वो फेवरेबल केस है। इवन कितने? दो चार छह तीन है, three by six, total six है, one by two. Odd number कितने हैं? वन थ्री फाइव, ये भी तीन है, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी? Three by six, one by two. Prime number कितने हैं? टू थ्री फाइव, इस ये भी तीन है, three by six is equal to one by two. Prime number प्यारे विद्यार्थियों कौन से होते हैं? जो अपने आप और एक के अलावा कोई और फैक्टर ना रखे, किसी से डिवाइड ना हो। जैसे ये दो है, इसका एक फैक्टर एक है और दूसरा दो है इटसेल्फ, या तीन का भी एक एक है और एक तीन है, यानी कोई तीसरा फैक्टर नहीं होना चाहिए किसी प्राइम नंबर का। यदि तीसरा फैक्टर होगा तो कंपोजिट हो जाएगा। जैसे फोर है, फोर का एक हो गया और फोर भी इटसेल्फ हो गया, लेकिन टू भी तो हो गया इसमें, यानी जिस नंबर का तीसरा फैक्टर आपको मिल जाए तो इसका मतलब वो प्राइम नहीं है, और नहीं तो प्राइम नंबर वही है जिनके दो फैक्टर होते हैं, one and the number itself.
अब ये मैंने करा दिया पहला पार्ट। अब second question, a die is thrown two times, जैसे कॉइन टू टाइम्स थ्रो किया था, अब डाई भी मैं दो बार इसको फेंकते हैं। अब इसके केसेस कितने बनेंगे, देखो मैंने पहले ये लिख दिया, छह बार लिख लेना, one two three four five six. मैं टेबल बनानी सिखा रहा हूं आपको, अब बनाऊंगा आपके सामने। मैंने पहले लिख लिया one two three four five six, कितने बार, एक दो तीन चार पांच छह बार लिख लिया। अब देखो पहली लाइन में सबके आगे एक लगा दो, सबके आगे एक लगाना सब में, और दूसरी लाइन में दो लगा दो सबके आगे, देखो केसेस बनेंगे छत्तीस। और तीसरी में तीन लगा दो, ये लगा दिया, देखो मैं आपके सामने बना रहा हूं। और चौथी में चार लगा दो, ये चार लगा दिया। और पांचवी में लाइन में पांच लगा दो, ये पांच लगा दिया, ये, ये पांच। और छठी लाइन में छह लगा दो सबके सामने। अब देखो ये कितने केस बन गए, छत्तीस केस बन गए। अब हम निकालेंगे डुप्लेट। डुप्लेट का अर्थ है कि दोनों डाई के ऊपर सेम नंबर हो, इसे डुप्लेट कहते हैं। देखो पहली पे भी एक, दूसरी पे भी एक, ये भी देखो पहली डाई पे दो, दूसरी पे भी दो, पहली पे तीन, दूसरी पे तीन, पहली पे चार, दूसरी पे चार, और ये पांच पांच और ये छह छह। देखो ये छह छह केसेस हैं और नहीं है इसके अलावा। डुप्लेट कितने बनते हैं, छह, यानी six by thirty six upon ये बराबर हो गया वन बाई सिक्स। अच्छा अब एक बात बताइए, ये तो डुप्लेट की है, और भी तो आ सकता है ना प्रोबेबिलिटी में। देखो सारा ही निकालने सिखा दूंगा, यहाँ कोई एग्जाम थोड़ा ही, मैंने तो सिखाना है। अब ये आ जाए probability of sum of eleven, देखो इलेवन सम, देखो ये पांच छह छह पांच, यानी दोनों प्रोबेबिलिटी के नंबर्स का सम इलेवन होना चाहिए। कितने केस होंगे, दो ही, पांच छह और छह पांच, सम इलेवन, इसकी प्रोबेबिलिटी कितना होगा, टू बाई थर्टी सिक्स, यानी वन बाई एटीन। अब देखो और सम का ले लो, सम जो है नाइन होना चाहिए। देखो एक नाइन का केस ये है, देखो ये, और एक ये है, एक ये है और एक ये। नाइन के चार केसेस हैं, देखो सामने ये सीधे ये, ये देखो ये चार केसेस हैं, ये नाइन के हैं। अब sum nine, probability of sum nine, इसके कितने हो गए, चार केसेस, फिर ये हो गया वन बाई नाइन। अब आप कुछ भी निकाल सकते हैं इसका, कोई भी सम निकाल सकते हैं, इवन ओड नंबर इस पे होंगे, कोई पूछ रहा तो वो भी इसमें देख सकते हैं। आप इस टेबल में से देख करके और वो फेवरेबल केस ऊपर और टोटल छत्तीस नीचे लिखते रहो। प्यारे विद्यार्थियों, this is the most example, most important example number two.
यानी a dice is thrown two times या two dice are thrown once, ये भी कह सकते हैं two dice are thrown once. तो ये एग्जाम्पल है। अब मैं एक इसमें तीसरा एग्जाम्पल और लेता हूँ, डाई का ही लूँगा तीसरा भी। अब डाई का तीसरा एग्जाम्पल क्या है देखिए आप, अब अभी मैं यह लेता हूँ डाई का तीसरा एग्जाम्पल। डाई का तीसरा एग्जाम्पल क्या है, मैं तीसरा क्वेश्चन डाई का बनता है। ए डाई, ए डाई इज, जैसे सिक्का तीन बार फेंका गया था ना, ए डाई इज थ्रोन, अब मैं थ्री टाइम्स लिख दूँगा, die is thrown three times, three times. और क्या निकालना है, find the probability, find the probability of triplet. Duplet उसमें थी डुप्लेट, इसमें है ट्रिपलेट। ट्रिपलेट की प्रोबेबिलिटी। अब ट्रिपलेट क्या होता है, तीनों डाई पे सेम नंबर, उसे ट्रिपलेट कहते हैं। जैसे डुप्लेट क्या होता है, दोनों डाई पे सेम नंबर। ट्रिपलेट का मतलब तीनों डाई पे सेम नंबर। अब वो भी छह ही होंगे, यानी probability of triplet is also one by, अच्छा ये कितना होगा, सिक्स है ना, ये सिक्स, छह होंगे तो छह। लेकिन अब इसमें एक बात देखिए, केसेस कितने बढ़ेंगे सैंपल स्पेस के, ये देखिए, देखो एक डाई, जैसे मैंने सिक्के का बताया था, अब मैं वही बता रहा हूँ। डाई एक बार फेंकी जाती है, डाई में छह फेस हैं, एक बार फेंकी जाएगी तो सैंपल स्पेस में छह एलिमेंट। यदि डाई दो, दो, दो बार फेंकी जाएगी तो सैंपल स्पेस में छत्तीस, यदि डाई तीन बार फेंकी जाएगी तो कितने हो जाएँगे, दो सौ सोलह। अब ये देखो, ये जैसे मैंने सिक्के के बताए थे, इसके भी वही केसेस। अब इसके कितने केसेस हो गए, तीन बार के दो सौ सोलह, और इसको काट देंगे तो कितना होगा, एक बटा छत्तीस, ठीक है नहीं। ये अब ये होगी ट्रिपलेट की प्रोबेबिलिटी। तो प्यारे विद्यार्थियों, मैंने जैसे सिक्के के तीन उदाहरण लिए, इसी प्रकार मैंने डाई के भी तीन एग्जाम्पल लिए हैं। और मैं नेक्स्ट और आपके सामने कार्ड्स का एक एग्जाम्पल और लेना चाहता हूं, वो भी इंपॉर्टेंट है। यानी प्रोबेबिलिटी में तीन ही चीजें हैं। प्रोबेबिलिटी में तीन कौन सी चीज है, कॉइन, डाई और कार्ड्स। इनके ऊपर क्वेश्चन सभी बनते हैं, और ये क्लियर हो जाए तो दूसरे क्वेश्चन कोई भी हो वो आप बड़े आराम से निकाल सकते हैं।
अब देखो कार्ड्स का लो एग्जाम्पल। अब कार्ड्स का एग्जाम्पल क्या, प्लेइंग कार्ड है ये। प्यारे विद्यार्थियों, प्लेइंग कार्ड आपने देखे, प्लेइंग कार्ड्स कितने होते हैं? बावन। टोटल कितने कार्ड होते हैं? टोटल कार्ड्स, टोटल कार्ड्स होते हैं बावन। ध्यान से देखते रहिए, टोटल कार्ड कितने? बावन। और इसमें चार कलर होते हैं, नहीं दो कलर होते हैं, लेकिन चार पार्ट होते हैं। देखो कैसे, क्लब इसके भी तेरह होते हैं, स्पेड इसके भी तेरह होते हैं, और डायमंड और इसके भी तेरह पत्ते होते हैं, और हार्ट, हार्ट्स इसके भी तेरह होते हैं। यानी देखो तेरह तेरह चार तरह के पत्ते होते हैं। क्लब, क्लब का मतलब चिड़ी, स्पेड का मतलब क्या है? हुक्म, डायमंड का मतलब ईंट, हार्ट का मतलब पान। और कलर कितने होते हैं? ये क्लब भी, ये भी ब्लैक है, और ये स्पेड जो है, ये ये स्पेड है, ये भी ब्लैक है, और ये डायमंड ये है रेड कलर, और ये हार्ट जो है ये भी रेड कलर। यानी इसका मतलब ब्लैक कलर कितने हो गए? ब्लैक कलर के हो गए 26, और रेड कलर के कितने हो गए? ये भी 26 हो गए। अब प्यारे विद्यार्थियों, अब देखिए प्रोबेबिलिटी आपने किसी एक की चाहिए, प्रोबेबिलिटी क्लब की चाहिए तो कितना हो गया? थर्टीन बाई फिफ्टी टू, यानी वन बाई फोर। इसी प्रकार किसी की भी निकाल सकते हो। फिर आगे निक, निकालता हूं, प्रोबेबिलिटी ब्लैक की चाहिए, ब्लैक कितने हैं? 26, तो ये हो गया twenty six by fifty two, ये कितना हो गया? ये हो गया वन बाई टू। आप इसी प्रकार रेड की निकाल सकते हैं, ठीक हो गया ना। ये चारों की भी निकालनी आ गई आपने, ब्लैक और रेड की भी निकालनी आ गई। इसके बाद प्रोबेबिलिटी ऑफ ए क्या निकालेंगे? फेस कार्ड, ये इंपॉर्टेंट है। फेस कार्ड, फेस कार्ड कितने होते हैं? बारह, बारह बटे बावन, और ये चार तीन बारह और तेरह, ये हो गए। यानी बारह कौन से होते हैं? सुनिए, चार किंग, किंग कितने होते हैं? चार। क्वीन कितनी होती हैं? ये भी चार। और जोकर कितने होते हैं? ये भी चार। ये बारह हैं, ये face card, these are the face cards. तो आपने ये ध्यान रखना है, ये फेस कार्ड।
ये मैं लिख भी देता हूँ फेस कार्ड्स। अच्छा, इसके बाद जो है probability of ace and ace. Ace क्या होता है? इक्का, आप जानते हो। ए इक्के कितने होते हैं? चार। वन बाई यानी ये हो गया फोर बाई, ये हो गया वन बाई थर्टीन। अब ये एस की प्रोबेबिलिटी होगी, फेस कार्ड की प्रोबेबिलिटी होगी, ब्लैक कार्ड की प्रोबेबिलिटी होगी, इसी प्रकार रेड की होगी, क्लब की भी यही, हार्ट की भी यही, डायमंड की भी यही और स्पेड की भी यही। सारी ये प्रोबेबिलिटी आप, यानी अब जो है if a card is drawn from a well shuffled deck of 52 cards, find out the probability of card is black, ये हो गया। A card is drawn from a well shuffled deck of 50 card, 52 cards, find the probability of a face card, ये फेस कार्ड की प्रोबेबिलिटी होगी। यानी मैं ये बोल रहा हूं ये क्वेश्चन इस तरह आएगा, a card is drawn from a well shuffled deck of 50 card, find the probability that the card is ace. Ace की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी? फोर बाई थ्री। अब आप इसमें मेरे विचार से कुछ नहीं बचा हुआ, आप कुछ भी इसमें से निकाल देखो, इक्के कितने होते हैं? चार, और दुग्गी भी चार होती है, तिग्गी भी चार होती है, चुग्गी भी चार होती है, पंजी भी प-, चार होती है, छक्के भी चार होते हैं, सारे चार चार हैं। ये ध्यान रखें बस। जिसकी भी प्रोबेबिलिटी निकालनी हो वो जितने कार्ड हो ऊपर टोटल नीचे बावन लिखते रहना बस। उसमें ये देख प्रोबेबिलिटी किसी की भी निकालनी है, बस ये 52 में ये देखना कि वो कार्ड कितने हैं और टोटल नीचे बावन। बताओ इसमें ऐसा कौन सा मुश्किल वो है? इसमें कोई भी ऐसी मुश्किल की बात नहीं है जो आप इसकी प्रोबेबिलिटी कार्ड्स में नहीं निकाल सकते। तो प्यारे विद्यार्थियों, ये हैं प्लेइंग कार्ड्स के एग्जाम्पल। तो प्लेइंग कार्ड्स के बारे में मैंने बता दिया, चार टाइप के कार्ड होते हैं, दो कलर होते हैं ब्लैक और रेड, और चारों टाइप में निकालना हो तो प्रोबेबिलिटी वन बाई फोर हो जाएगी, ब्लैक और रेड में निकालना हो तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, ये वन बाई टू हो जाएगी। फेस कार्ड की निकालनी हो, फेस कार्ड बारह होते हैं, एस कितने होते हैं, चार होते हैं, ये चार बटे बावन। अब कोई सा भी, अच्छा किंग की प्रोबेबिलिटी निकालनी हो तो चार बटे बावन, क्वीन की प्रोबेबिलिटी निकालनी हो तो चार बटे बावन, जोकर की प्रोबेबिलिटी निकालनी हो चार बटे बावन। अब मैं ये समझता हूं कि ऐसा क्या इसमें बचा हुआ जो आपको नहीं आता, आप किसी की भी प्रोबेबिलिटी निकाल सकते हैं। 52 नीचे लिखते रहें और वो कार्ड कितने हैं वो ऊपर लिख दो बस। ये है प्लेइंग कार्ड्स के क्वेश्चन। इसमें कोई भी क्वेश्चन यदि प्लेइंग कार्ड्स के ऊपर आता है तो मैं ऐसा समझता हूं you can do very well and you will not feel any difficulty in finding out the probability of in card cases. So my dear friends, मैं, मैंने ये दूसरी वीडियो डाई और कार्ड्स पर बनाई। अब ये तीसरी वीडियो जो है ये मिक्स्ड क्वेश्चंस हैं, यानी बैग्स के हैं, बॉक्स के हैं, बॉल्स के हैं, मार्बल्स के हैं। मतलब ये मैं तीसरी वीडियो में कुछ क्वेश्चन मिक्स्ड क्वेश्चन लूंगा, फिर आपको जो है ना प्रोबेबिलिटी बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं मिलेगा जो आप ना कर सकते हो। Now I am taking next video and in the last of this video again I want to make a request to you, please subscribe the channel. I shall be very thankful to you. The name of my channel is Maths by Dharamvir Singh Dabas.